हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत अच्छे हो और आप सभी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों मेरा नाम Vikrant and welcome to your YouTube channel kanpurwala vikrant। आप सभी बहुत ज़्यादा परेशान हो, हैरान हो कि भैया एसएससी ने क्या किया कि सिर्फ 8.4 टाइम्स ही बच्चे क्यों लिए। अब सब वेट कर रहे हैं रिवाइज रिजल्ट का। देखो पहले तो हम बता दें ये ये पूरा माजरा क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है और किस बात का ये वीडियो है। जिनको जो ये वीडियो पहली बार देख रहे हो उनको हम बता दें, हुआ ऐसा है कि एक मिनट, हाँ इस वाले में बताते हैं। हुआ ऐसा है कि जब 2019 का सीजीएल हुआ था उस टाइम पे प्री में एसएससी ने 13.2 टाइम्स बच्चे पास किए थे। 2020 में 16.22, ऐसे ही 2021 में 14.9, इतने टाइम्स बच्चे बुलाए गए थे। 2022 जहां पे 36,000 वैकेंसी थी वहां भी एसएससी ने 10 टाइम्स बच्चों को बुलाया था। लेकिन जब 2023 की बात आती है, वैकेंसी सिर्फ 8,440 है, तो एसएससी ने सिर्फ 8.4 टाइम्स ही बच्चे बुलाए। तो बस सवाल सिर्फ इतना सा है कि जब आप शुरुआत से लेके अभी तक 15 गुना बच्चे बुला रहे थे, तो अब ऐसा क्या हो गया अचानक से कि आपने इस बार 8.42 टाइम्स बुलाए। कुछ बच्चों का ये भी कहना है जिनके जिनका ऑलरेडी सिलेक्शन हो चुका है, प्री जिनका निकल चुका है, जो ये चाहते हैं कि दोबारा रिजल्ट ना आए, उन लोगों का कहना ये है कि भाई सिर्फ दो टीयर बचे हैं, टीयर 3 और टीयर 4 हटा दिया गया। हम मानते हैं आपकी बात एकदम सही कि दो टीयर हटा दिए गए तो जाहिर सी बात है बच्चे थोड़े कम लिए जाएंगे। लेकिन जब 2022 में 36,000 वैकेंसी थी तब आपने 10 टाइम्स लिए, और 2023 में जब 8,000 वैकेंसी है तब आप 8.42 टाइम्स ले रहे हो। ये घर की खेती थोड़ा है, एसएससी अगर चल रही तो वो भी हर चीज़ का एक प्रोसेस होता है, ठीक। नोटिफिकेशन निकलता, आप वहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं करते कि हम कितने गुना बच्चे लेंगे। आज आपने 8.42 टाइम्स बच्चे लिए, कल को हो सकता है आप बोल दो कि हम तो सिर्फ 5 गुना बच्चे लेंगे, तब आप क्या कर लोगे। इसके अलावा कल ही एसएससी सीएचएसएल का रिजल्ट आया, वहां पे आपने 10 टाइम्स बच्चे लिए। तो भाई जरा ये बताओ ये भेदभाव क्यों हो रहा है सीजीएल में और सीएचएसएल में कि आप सिर्फ 8.4 टाइम्स ही किस हिसाब से आपने बच्चे सेलेक्ट कर लिए। तो हमारी डिमांड सिंपल सी है कि हम चाहते हैं कि इस बार 2023 के जो प्री का रिजल्ट आए इसमें रिफॉर्म किया जाए और कम से कम 15 गुना बच्चे बैठा ले जाएं मेंस के लिए, क्योंकि बहुत से बच्चों को मौका ही नहीं मिला यार। पहली चीज़ तो यही आपकी गलत है कि 2022 में 36,000 वैकेंसी और 2023 में 8,000 वैकेंसी, चलो वो किया सो किया, लेकिन कम से कम इस बात का तो ध्यान रखो कि भाई बच्चे थोड़े से ज़्यादा बुलाओ यार। जब आपको पता है वैकेंसी कम है तो कम से कम 15 गुना बच्चे तो आप बुला ही सकते थे, ठीक। और उससे भी ज़्यादा बड़ी बात क्या है, जब 71,000 बच्चे आप मेंस के लिए मेंस के लिए क्वालिफाई करो, जो मेंस का पेपर देंगे, तब भी आप 2 दिन में पेपर करवा रहे हो यार, तब तो आप ईजिली एक दिन में करवा सकते थे। होगा क्या, आप 2 दिन में मेंस का पेपर कराओगे, एक तो आपका पेपर का लेवल कहीं बहुत ऊपर चला जाता है, कहीं बहुत नीचे, उसके बाद होता क्या है नॉर्मलाइजेशन, फिर बच्चा परेशान होगा नॉर्मलाइजेशन के लिए। तो ये गलतियां करनी ही क्यों है, सीधी सी बात है। हम जानते हैं एसएससी प्रेजेंट आए बहुत अच्छे से काम कर रहा है, 2023 में उन्होंने जो स्पीड दिखाई है बहुत काबिल तारीफ है, वो सब बातें सही है। लेकिन जो छोटी छोटी दिक्कतें हैं जैसे ये 8.42 टाइम्स, ठीक, इतनी कम वैकेंसी होने के बाद भी इतने कम बच्चे आप ले रहे हो, ये गलत है। प्लस जब इतने कम बच्चे हैं तो आप 2 दिन में मेंस क्यों करवा रहे हो, मेंस एक दिन में आपको करवाना चाहिए। तो हमारा मुद्दा सिंपल सा है कि एसएससी को 8.4 टाइम्स की जगह कम से कम 15 गुना बच्चे बुलाने चाहिए। ये एक सिंपल सी क्लियर बात है जिसके लिए हम लोग एसएससी से बातचीत कर रहे हैं। हाँ हम्म ठीक है, तो अभी तक हम लोगों ने तीन कैंपेन चलाए हैं Twitter पे, हमारे तीन कैंपेन चले हुए हैं जो कि तीनों सक्सेसफुल थे। पहला कैंपेन हुआ था 23 को, दूसरा हुआ 24 को और तीसरा हुआ था 25 को। ठीक, और ये तीनों कैंपेन की वजह से हमारी बात एसएससी तक पहुंची। इसके अलावा चौथे दिन कुछ बच्चे एसएससी हेडक्वार्टर भी गए थे, वहां उन्होंने बात की और प्लस कुछ एप्लीकेशन भी दी। ठीक है, तो अब बात सिर्फ इतनी सी आती है कि भाई इतना सब करने के बाद भी RESULT रिवाइज नहीं हो रहा, क्या करना चाहिए। तो आखिरी चीज़ वो ये कि अब एक ही ऑप्शन हमारे पास है कि दिल्ली चलो। ठीक, कल है 29 सितंबर, कल सुबह 9 बजे SSC headquarter CGO complex Lodhi road New Delhi, इस जगह आपको जाना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हम बोलेंगे वहाँ आइए, ताकि अपनी बात वहाँ पे आप एसएससी के सामने रख सको। ऐसा नहीं है कि आप वहाँ जाके कोई विरोध प्रदर्शन करोगे, नारे लगाओगे, लड़ाई झगड़ा करोगे, मारापीटी, कुछ नहीं करना, सिंपल से जाना है, अपनी बात एसएससी को रखनी है एक एप्लीकेशन के थ्रू। ठीक है, कैसे, एक मिनट, ये दो क्यूआर कोड दे रखे हैं, आप इसको भी स्कैन कर सकते हो, व्हाट्सअप कोड है, Telegram, ये हम अपने Telegram पे डाल देंगे। बाकी जो इनका Telegram का ग्रुप है जहाँ पे सारे बच्चे हमने ऐड कर रखे हैं, उसका लिंक भी हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, ताकि आपको समझ में आ जाए कि करना क्या है। तो जो भी लोग दिल्ली जाना चाहते हैं, हम ये बोलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोग, रिक्वेस्ट है आप सभी से कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग दिल्ली जाओ। बाकी जो लोग दिल्ली में लोकल के हैं उन्हें तो जाना ही जाना चाहिए। कल अगर सुबह नौ बजे एसएससी हेडक्वार्टर के बाहर बच्चे पहुँच जाएंगे तो यकीन करो एसएससी को मजबूरी में कुछ ना कुछ रिप्लाई देना पड़ेगा, और यकीन करो बिल्कुल करेगा, क्योंकि अब वो थोड़ा सा फंस गया इस बात से कि भाई एक तो आपने 8.4 टाइम्स बच्चे लिए, किस हिसाब से लिए, इसका जवाब दो। दूसरा, कल जब सीएचएसएल का RESULT आया आपने वहां पे लगभग 10 गुना बच्चे बुलाए हैं, तो वहां 10 गुना बुला रहे हो, यहाँ पे 8.5 गुना, ये कौन सा गणित आपका है? हर एग्जाम का एक पैटर्न होता है कि भाई इतने बच्चे हैं, इतने परसेंटेज बच्चे हम लेंगे। तो ये तो है नहीं कि घर की खेती है क्या कि जब मन में आया उतने बच्चे बुला लिए, ये तो नहीं होना चाहिए ना। मानते हैं एसएससी सरकार है हमारी, लेकिन हम सरकार से कुछ भी गलत डिमांड कर ही नहीं रहे, हम ना विरोध जाहिर कर रहे, हम बस अपना हक मांग रहे हैं। मेरा कहने का सिंपल सा मतलब है कि भाई एक फिक्स पैटर्न होना चाहिए। और एक बात बताएं, ये सिर्फ SSC CGL के बच्चों के लिए नहीं, एसएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं, एसएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं उन सभी बच्चों के लिए है, क्योंकि जो सीजीएल के साथ हुआ कल आपके साथ भी हो सकता है। एमटीएस वाले, जीडी वाले, सीएचएसएल वाले, कल को अगले साल 2024 का जो एग्जाम हुआ वहां पे अगर एसएससी ने 5 गुना बच्चे बुलाए तब क्या कर लोगे आप लोग? तो आप लोगों को भी आगे आना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि दो बच्चे चले गए और काम बन गया, नहीं, बिल्कुल नहीं। जब तक एसएससी जो हेडक्वार्टर के बाद उन लोगों को ये दिखाई नहीं पड़ेगा कि इससे कितने बच्चे इफेक्ट हो रहे हैं, वो कैसे वो चीज़ें चेंज करेंगे। रिवाइज RESULT लाना बहुत टेढ़ी खीर होती है, ये बात जान लो। और वो तभी होगा जब उन लोगों को ये दिखाई पड़ेगा कि इस RESULT की वजह से लोग इफेक्ट हुए हैं, लोग परेशान हुए हैं। जब तक उन्हें वो चीज़ दिखाई नहीं पड़ेगी कुछ नहीं होने वाला, यकीन मानो। तो हम सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कल सुबह 9 बजे ज़्यादा से ज़्यादा लोग, 29 सितंबर फ्राइडे के दिन कल सुबह 9 बजे ज़्यादा से ज़्यादा लोग एसएससी हेडक्वार्टर के बाहर जरूर जाओ, अपनी बात रखो। देखो RESULT रिवाइज हो या ना हो वो बात की बात है, वो नेगेटिविटी अभी से मत शुरू करो कि कुछ होने वाला नहीं है।
ये चीज़ें अभी से शुरू मत करो कि कुछ भी नहीं होने वाला। आप बस अपनी तरफ से कोशिश करो। वही बात है ना, हम लोग जब सीजीएल के एग्जाम देते हैं तो क्या हमें पता होता हमारा सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं पता होता, लेकिन हम किस भरोसे देते हैं कि हमने मेहनत की है, हम जाके एग्जाम देंगे, होना ना होना वो बात की बात है, लेकिन हमने मेहनत की तो हम जाके एग्जाम देंगे। सेम वही चीज़ हमारी आखिरी कोशिश होनी चाहिए कि बाद में हमारे मन में कोई मलाल ना रहे कि यार हमने कोई कोशिश नहीं की। आपने कोशिश करनी है हर हाल में, चाहे कुछ भी हो जाए। कल सुबह 9 बजे आपको एसएससी हेडक्वार्टर के बाहर जाना, जो लोग बाहर से जा सकते हैं जरूर जाएं। बाकी जो दिल्ली के हैं, जो मुखर्जी नगर से बच्चे हमको देख रहे हैं, जो करोल बाग से बच्चे हमें देख रहे हैं, हम उन सबसे रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज़ दोस्त जाओ, ये आपके भविष्य की बात है। आप नहीं जाओगे तो कुछ होने वाला नहीं। जब तक SSC CHAIRMAN को ये पता नहीं चलेगा कि कितने बच्चे इफेक्ट हो रहे हैं इन चीज़ों से, तब तक वो कुछ नहीं करने वाले, क्योंकि रिवाइज रिजल्ट आना बहुत बड़ी चीज़ होती है और ये तभी पॉसिबल होगा जब आप सब लोग जाओगे। हम लोगों ने हैशटैग चलाया Twitter पर, उससे SSC CHAIRMAN तक हमारी बात पहुंच चुकी है। हमारे कुछ बच्चों ने एसएससी के एम्प्लॉय से बात भी की तो वहां से एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि अगर ज़्यादा संख्या में बच्चे आएंगे तो कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर होगा। और वहां जाके कुछ भी नहीं करना, एक आपको फॉर्मेट दिया जाएगा, जो ग्रुप आप ज्वाइन करोगे वहाँ पे आपको एक फॉर्मेट दिया जाएगा, वो एप्लीकेशन आपको सबमिट करनी है। सिंपल सा काम है, वहाँ जाके कोई लड़ाई झगड़ा कुछ भी नहीं करना, जाइए एप्लीकेशन सबमिट कीजिए, चले आइए, कुछ भी नहीं है, कोई डर वाली बात नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं, बस अपनी बात कहनी है और कुछ भी नहीं है। बाकी हम एक एक बात और बोलेंगे, जो बच्चे इस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर सकते प्लीज़ बच्चों को डीमोटिवेट मत करो कि यार ज़्यादा पढ़ाई कर लेते, ज़्यादा नंबर ले आते। हमें एक बात बताओ, जिस बच्चे के 148 आए हैं और एक बच्चे के 152 आए हैं, इसका पास हो गया, ये फेल हो गया प्री में, तो क्या इस बच्चे ने मेहनत नहीं की थी? ये बच्चा ज़्यादा टैलेंटेड नहीं है? भाई एक पेपर का एग्जाम हुआ था, इसके दो क्वेश्चन गलत हो गए, इसके दो क्वेश्चन सही हो गए, तो क्या ये ज़्यादा टैलेंटेड हो गया? इसका कोई मतलब ही नहीं है, इसे मेहनत करनी नहीं चाहिए कि एसएससी छोड़ दे। भाई दोनों लगभग बराबर है यार। हो सकता है कि मेंस में ये बच्चा कम नंबर लेके आए, ये बच्चा ज़्यादा नंबर लेके आए, उसका सिलेक्शन हो जाए, इसका बाद में सिलेक्शन ना हो। तो ये मत बोलो कि जो प्री नहीं निकाल सके वो मेंस में क्या आएंगे। और एक बात जान लो, थोड़ी कड़वी बात है, बुरी लग सकती है आप लोगों को, लेकिन जो बच्चे सेलेक्ट हो गए ना प्री में, हम उनको बता दें 71,000 अप्रॉक्स बच्चे पास किए गए प्री में। भाई वैकेंसी सिर्फ 8,440 है, तो अगर आपका प्री निकल गया इसका मतलब ये नहीं कि आपकी नौकरी लग गई है। हाँ, हम सबकी बात नहीं कर रहे, हम सिर्फ उन बच्चों की बात कर रहे हैं जो लोगों को डिमोटिवेट कर रहे हैं कि तुम्हारा जब 8 गुना में नहीं हो पाया तो 1 गुना में क्या हो, जो वाली बात बोलते हैं ना, हम उनके लिए साफ साफ बोलते हैं कि भाई देखो 71,000 बच्चों में आप हो, अभी 8,000 में नहीं हो, तो अगर आपका प्री निकल गया इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि आपको नौकरी लग गई है। और इनमें से बहुत से बच्चे जो दूसरों को डिमोटिवेट कर रहे हैं ना, उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, ये वही बच्चे हैं जिनको कॉम्पिटिशन से डर लग रहा है कि अगर ये बच्चे 71,000 से बढ़ के 1 लाख हो गए तो कंपटीशन बढ़ जाएगा। ये वही बच्चे हैं जो दूसरों को नीचा दिखा रहे हैं, प्रेजेंट टाइम में डिमोटिवेट कर रहे हैं। हमने देखा एक दो कमेंट्स में एक बोला मेरे 180 नंबर आ रहे हैं, तुम लोग भी ज़्यादा पढ़ाई करो, ज़्यादा नंबर लेके आओ, तुम्हारा भी सिलेक्शन हो जाता, तुमने पढ़ाई कम की थी। अरे काहे पढ़ाई कम की थी यार, हमें एक बात बताओ, 148 नंबर जिसके आए उसने पढ़ाई नहीं की क्या? तो ये फालतू की बातें करना छोड़ो। हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं सभी लोगों से, प्लीज़ अगर आप इस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर सकते मत करो, कोई ज़बरदस्ती नहीं, लेकिन कम से कम जो बच्चे इसमें लगे हुए हैं उन्हें डिमोटिवेट तो मत करो यार।
बस इतना ही मेरा कहना। बाकी सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ 29 सितंबर को सुबह 9 बजे एसएससी हेडक्वार्टर के बाहर जरूर जाना। हम इसके Telegram ग्रुप का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, कमेंट्स में पिन कर देंगे, आप वहाँ पे जाओगे, फोन नंबर भी आपको हम दे देंगे, ताकि अगर आपको कोई भी कॉन्टैक्ट करना, कुछ भी डिटेल देनी हो तो आपकी उनसे बातचीत हो सके और सब कुछ शांति से हो जाए। ठीक है, तो बस इस वीडियो में इतना ही था। हम बस ये आपको इन्फॉर्म करना चाहते थे कि भाई इस इवेंट में जाना बहुत ज़रूरी है। इवेंट क्या है ये समझो आपकी ज़िंदगी का है, ठीक है। वैकेंसी सिर्फ 8440 है, लेकिन एक बार अगर रिवाइज रिजल्ट आ गया तो यकीन करो आने वाले एसएससी के जितने एग्जाम हैं उन सभी में ये चीज़ लागू होगी कि हर बार एसएससी को 15 गुना बच्चे लेने पड़ेंगे। सोच के देखो सीएचएसएल में वैकेंसी कितनी थी, 1700 वैकेंसी थी यार, और एसएससी ने वहां लगभग 10 गुना, अगर यही क्या नाम बोलते हैं एसएससी 15 गुना चूज करता तो 17,000 से ज़्यादा ही बच्चे प्री में पास होते। तो अगर एक बार यहाँ चेंज हो गया, SSC CGL में चेंज हो गया, तो बाकी जितने एग्जाम है सब में एसएससी को कम से कम 15 गुना बच्चे बुलाने पड़ेंगे, वरना कल को आज, आज उन्होंने 8.5 गुना बुलाए, कल को 7 गुना बुलाएंगे और 6 गुना बुलाएंगे, वो तो उनकी मर्जी की बात है। घर की खेती होगी कि जितने मन में आए बच्चे उतने बुला लो। वही बात है कि शादी में 100 बाराती बुलाओ या 500, फर्क पड़ता नहीं, वही चीज़ एसएससी के साथ चल रहा है। तो ये काम मत करो प्लीज़, सभी लोग जाओ, इस चीज़ को सपोर्ट करो, और सिर्फ SSC CGL वाले नहीं, जो अदर एग्जाम वाले भी हैं वो लोग भी एसएससी को सपोर्ट करो और प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाओ। कल सुबह 9 बजे एसएससी हेडक्वार्टर के बाहर जरूर पहुंचो। आज की वीडियो में इतना ही, हम उम्मीद करते हैं आप जरूर जाओगे और जो लोग स्पेशली दिल्ली के हैं वो जरूर जाएंगे। Thank you so much video देखने के लिए, और हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, या फिर जो भी अपडेट होता है वो आपको देते हैं। बाय।